खबर है 36 गड की जहां जेल में पूर मुखे मंदरी अजीद जोगी के बेटे अमी जोगी की तब्यद बिगड गई और उन्हें इलाज के लिए बिलासपूर रवाना किया गया नागरिक्ता मामली में फसे अमी जोगी न्यायाई क्रिमान पर गुरेला उप जेल में बन है लेकिन आज उनकी अचानक तब्यद बिगड गई है उन्हें हाई ब्लड प्रेशर के शिकायत पर गुरेला की MCH एस्पताल में भरती करवाया गया है जिसके बाद बिलासपूर सिम्स के लिए रवाना किया गया है अमित जोगी ने कहा कि यदि मुझे कुछ भी होता है तो उसके लिए भुपेश भगेल और सरकार जिम्मेदार होगा वहीं विधायक प्रमोट शर्मा ने प्रशासन पर लापरवाही का रोप लगाया है अमित जोगी ने कोट में अर्जे लगा कर मेडिकल चेक अप कराये जाने की मांग गई थी जिस पर कोट ने इलाज के लिए जेल प्रशासन से रिपोर्ट की मांग कर निर्देशत किया था बिलासपूर जाने से पहले शाम को हाई ब्लड प्रेशर के शिकायत थी इसके बावजूर उन्हें उच तरी हस्पताल में ले जाने की विवस्ता नहीं की जा रही थी बड़े हुए ब्लड प्रेशर के साथ लगबग दो घंटों तक उन्होंने अम्बूलन्स का इंतजार किया जेल प्रबंदन द्वाराओं ने चिकित्सकों के टीम के साथ बिलासपूर के सिम्स के लिए रवाना किया गया बलोदा बजार विधायक प्रमोट शर्मा जूनियर जोगी की देख रेक कत्ते उनके साथ गए हैं बता देगी तीन सिप्तंबर को अमिजोगी को मरवाही सदन में गिरफ्तार किया गया था शपत पत्र में नागरिक्ता की गलत जानकारी देने का अरोप लगाते हुए भाजपा नेतरी समीरा पैकरा ने अमिजोगी के खिलाब 420 का मामला दर्च करवाया था अमिजोगी जी का बीपी 180 से इतना हाई है उसके बाद भी यहाँ इंबुलेंस के नाम से इनको दो घंट तक के हस्पिटल ने बिठा के रखा गया था सिर्व Around के लाज के नाम से इक अशभी वहाँ है जा अब डॉक्टर सीधा अर्फन कर दिया है कि यहाँ इनका एंगा ने सकता जाना जाना ने आला एह निए वोल दिये कि जहाँ इलाज कराना चाहते हैं इलाज करा लें बोलके हाई बीपी वाले को यहां बेड़ गंटे से भीठा के राखे हैं यह क्या सिवधा है क्या प्रशासन है यहां दो गंटे बाद लेद बहुत मुश्किल से क्पेमुलेंस आया है और उसके बाद बिलास्व रिफर करते हैं अगराना एंड जोती गार्डन अजे बीटी बैंक्वेट्स एंटरप्राइज ऐसे ही लेटेश को बरेपाने के लिए बेल आइकन को ख्लिक करें हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें थन्यवादी